September to December cue cards. अगर आप भी एग्ज़ाम देने वाले हैं September में या फिर October में, सो ये वीडियो आपके लिए है। और अगर आप काफ़ी टाइम से सोच रहे थे कि September में मेरा एग्ज़ाम है और ख़ास तौर पर अगर आपका एग्ज़ाम है फिफ्थ ऑफ September को, तो इस वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि इस वीडियो में जो cue cards मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं वो फिफ्थ ऑफ September को आने के बहुत सारे चांसेस हैं। Somewhere I can say that that is my prediction, and uh, if you watch this video, so I would highly recommend you to prepare all these cue cards which I'm going to share in this video. हो सकता है इसमें से कोई cue card आपके एग्जाम वाले दिन आपको आ जाए। तो चलिए, सबसे पहला cue card है a memorable story. Latest cue card है, बिल्कुल लेटेस्ट cue card है और September में इस cue card के आने के बहुत सारे चांसेस हैं। अब मेमोरेबल स्टोरी, कोई भी एक स्टोरी आपको शेयर करनी है, कोई स्टोरी मेमोरेबल हो सकती है, कोई भी आप कहानी शेयर कर सकते हैं जो आपको लगे कहीं से आपने सुनी हो, कहीं पे आपने देखी हो, या फिर किसी ने आपको बताई हो, या कोई ऐसी मेमोरेबल स्टोरी आप क्रिएट भी कर सकते हैं। So September to December cue cards 2020, if you're going to take exam in the month of September, so please prepare this cue card. Next is a healthy lifestyle. A healthy lifestyle. आज है 27th of August जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, और आज ही मेरी एक ऑनलाइन स्टूडेंट है जिनका एग्ज़ाम हुआ है पटियाला के अंदर और जिनको ये cue कार्ड आया था। और मैं आपको बता दूं कि जैन टू अप्रैल 2020 तब से लेकर अब तक ये cue कार्ड पूछा जा रहा है। ज़रूरी नहीं है कि कुछ ऐसे cue cards हैं जो कि लास्ट ईयर के cue कार्ड है, लेकिन फ़िलहाल उनको थोड़ा सा मॉडिफाई करके उनको पूछा जा रहा है। सो ये cue कार्ड September में होने के चांसेस हैं। सो एक अच्छा और बेटर आइडिया है कि आप इसकी भी तैयारी कर लें। हो सकता है कि आपके एग्ज़ाम में ये cue कार्ड आ जाए, हो सकता है आप सोचें कि नहीं ये cue कार्ड शायद हो सकता है ना ही आए, सो हो सकता है लेकिन यही cue कार्ड आ जाए। थोड़ा बहुत आइडिया ले लेना, जिसको बोलते हैं pre discussion, is always better to do. I mean say always it's good to prepare in advance. Next cue card is a place full of colour. कोई ऐसी जगह जहाँ पे कलर्स बहुत ज़्यादा हों। आप किसी स्कूल की बात कर सकते हैं, जैसे किसी स्कूल में, और ख़ास तौर पे अगर कोई बच्चों का स्कूल है, जूनियर लेवल पे कोई स्कूल है, प्राइमरी स्कूल है, जहाँ पर बच्चों को अट्रैक्ट करने के लिए उनके जो रूम्स होते हैं, उनका जो प्ले ग्राउंड है, और ख़ास तौर पे उनके जो क्लासरूम है उसको अट्रैक्टिव बनाने के लिए, ताकि बच्चों को वो अट्रैक्ट करे, उनको अच्छा लगे, उनका मन लगे। सो स्कूल के ऊपर आप प्रिपेयर कर सकते हैं। ये cue कार्ड जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट cue कार्ड है। You are more likely to get this cue card if you take exam in the month of September.
Next is a surprise meeting. कोई भी एक मीटिंग की आप बात कर सकते हैं, सरप्राइज मीटिंग, जो कि आप let's say you were surprised to meet someone. हो सकता है कभी आप सरप्राइज्ड हुए थे किसी मीटिंग को लेकर। सरप्राइज्ड मीटिंग वो है जो आपने एक्सपेक्ट नहीं किया था, और कोई ऐसी मीटिंग जो अनएक्सपेक्टेडली आपकी मीटिंग हुई हो किसी के साथ भी, कोई दोस्त हो सकता है, रिश्तेदार हो सकता है, टीचर हो सकता है, कोई फैमिली मेंबर हो सकता है, रिलेटिव हो सकता है, कोई भी हो सकता है। सो इस cue cards को भी प्रिपेयर करें September to December के लिए। Next is a quiet place. A quiet place, quiet place last year अगर मैं बात करूं ट्वेंटी नाइनटीन, 2019 में भी ये cue cards आ रहा था, पूछा जा रहा था अ क्वाइट प्लेस, और 2020 में इस cue cards को पूछा गया describe a place where you are able to relax. Quiet place. अगर आप में से किसी ने भी लास्ट ईयर तैयारी की थी या आपके किसी कज़न ने, किसी दोस्त ने, ब्रदर ने, सिस्टर ने, सो आप ये पूछ सकते हैं कि क्या ये cue card लास्ट ईयर भी था। और इस साल अगर आप तैयारी कर रहे हैं, अगर आप जैन से तैयारी कर रहे हैं कि मार्च के बाद तो एग्ज़ाम होने बंद हो गए थे, अगर आप जैन से लेकर आप तैयारी कर रहे हैं या फिर आपने अभी तैयारी करनी शुरू की है, सो आपको पता होगा कि ये cue cards है describe a place where you are able to relax. लेकिन अभी भी इस cue cards के आने के चांसेस इसलिए हैं क्योंकि बहुत सारे cue cards ऐसे हैं कि जो 2019 में भी पूछे जा रहे थे, 2018 में भी थे, उनको थोड़ा बहुत, दोबारा फिर से बोलूँगा मैं, तो उनको थोड़ा बहुत मॉडिफाई करके उनको पूछा जाता है। इसके अलावा पार्ट वन में अगर मैं बात करूं, एक टॉपिक है होम टाउन। होम टाउन एक ऐसा टॉपिक है, होम टाउन, अपार्टमेंट और फ्लैट। अगर आप एग्जाम देने वाले हैं, ये मैं आपको हाईली मतलब मैं सजेस्ट करना चाहूँगा स्पीकिंग के लिए। अगर जिस किसी ने भी मेरी वीडियोस देखी हैं तो आपको पता होगा कि मैं अपनी वीडियोस में पूरी जान लगा देता हूँ और पूरी कोशिश करता हूँ कि मेरी वीडियो देखने के बाद आपको बहुत सारी हेल्प मिल जाए और आपका स्कोर अच्छा आए। सो ये मैं आपको बताना चाहूँगा कि होम टाउन, अपार्टमेंट, फ्लैट और साइंस और ब्रेक्स और, uh, मैथ और हेयर, जोक्स, एज, इंसेक्ट्स, ये कुछ पार्ट वन के टॉपिक्स हैं जो आपको ज़रूर प्रिपेयर करने लिए चाहिए अगर आप September में एग्ज़ाम देने वाले हैं। I hope that you found this video useful, and if you are new to my channel, I would highly recommend you to subscribe my channel, and I've also uploaded several videos related to IELTS. Please go and check them out. Thank you so much for watching this video, and if you're going to take exam soon, best of luck.